क्या तुनिशा केस की जाच में पुलिस कर रही है शीजान के साथ बुरा वहवार? आखिर क्यूँ शीजान को पुलिस ने बिना चपल के सड़क पर घसीडा? कोट में ले जाते वक्त वारल हुआ शीजान का ये वीडियो वीडियो को देख लोगो का फूटा गुसा वेल क्या है पुरा मामला? आये जानते हैं फरस्ट इंडिया फिल्मी किस रिपोर्ट में तुनिशा शर्मा केस में उनके एक्स बॉइफरेंड शीजान खान की लगातार एक के बाद एक मुश्किले बढ़ते जा रही है तुनिशा की फैमिली ने एक्ट्रेस की मौत का जिम्मेदार शीजान खान को बताया है जिसके बाद कल शीजान खान को वसई कोट में पेश किया गया जिसके बाद पुलीस को उनकी दो दिन की कस्टिडी मिल चुकी है तुनिशा मामले में पुलिस लगातार शीजान से पुष्टाच कर रही है आपको बता दे कि शीजान खान को जब कल वाली पुलिस टेशन से वसाई कोट लेकर जाया जा रहा था तब उनकी एक्स्लूजिव फूटेजेज हमने आपको दिखाए थी जिसमें देखा जा सकता है कि पुलिस उन्हें घसीट कर गाड़ी से उतार कर लेकर जा रही है इतना है नहीं इस दोरां शीजान ने अपने पैरों में चपल भी नहीं पैने थे जिसके बाद उनका अब ये वीडियो खुब बारल होने लगा है और लोगों का गुसा भी फूर्ता दिखाई दे रहा है कई लोग पुलिस पर भढ़के हुए नजरा रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि शिजान खान को मडरड की तरह पेश किया जा रहा है यहां तक कि कई लोग ये भी कह रहे हैं कि पुलिस जिस तरह से शिजान के साथ वेवार कर रही है ऐसा लग रहा है कि जैसे ही कि वो आतंकी है वीडियो में आप देख सकते हैं कि शिजान ने ब्लू कलर की हुडी और जिंस पहनी हुई है हालांकी उनके पैर नंगे हैं और उन्होंने चपल नहीं पहना है वहीं पुलिस जिजान को कार से घसिटते हुए कोट में लेकर जा रही है इतना ही नहीं आप इस वीडियो में ये भी देख सकते हैं कि गाड़ी से उतारते वक्त शिजान के साथ कुछ और लोग भी मौजूद है और कहा जा रहा है कि ये सब ही अपरादी हैं जो कि किसी दूसरे केस के हैं लेकिन इन सब ही के साथ शिजान को कोट में लाया गया ऐसे में कई तरह की सवाल खड़े होने शुरू हो चुके हैं कि आकिर शिजान को इन आरोपियों के साथ क्यों लाया गया आपको बता दे कि कल शिजान को कोट में पेश करने के बाद पुलिस ने कई दिलिले दी जिसके बाद कोट ने पुलिस की बात सुनने के बाद उन्हें दो दिन की रिमान दे दी है और अब शिजान 30 दिसंबर तक पुलिस रिमान में रहने वाले हैं इन सब के बीच आप भी देखे किस तरह से पुलिस रिजान को घसीट कर कोट लेकर जा रही है और साथ ही इस वीडियो को देखने के बाद किस तरह से लोग भड़के हुए हैं और उनका गुस्सा देखते ही बनता है पुलाओे हैं और टारूब बनता है ice ऐस जाओे हैं मारी इसी इसरा वाही है रिजा है उनकाने यह कर दिएखते हैं जेका वाही है लोग्राचम कि इस वारेल वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें entertainment की दुनिया से जुड़े हर एक latest खबरों से updated रहने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना नहीं भूलें